टाइगर थ्री में सल्मान खान की होगी बहुत जबरदस्त बॉडी पहली जलक आई सामने बॉलवो डाक्टर सल्मान खान और कैट्रीना कैफ हाल ही में रूस पहुंचे हैं दोनों वहां फिल्म टाइगर थ्री की शूटिंग कर रहे हैं हाल में शो के सेट पर की कुछ तस помощal media पर भी वारल हुई थी इन तस्वीरों में सल्मान खान बिल्कूल अलग अफ़तार में दिखाई दिये वो लाल रंग के लंबे बाल और लंबी दाड़ी में दिखाई दिये थे वो सेंट पीटर्सबर्ग शहर में शूटिंग कर रही है इसके बाद इन दिनों सलमान खान की एक शर्टलिस तस्वेर भी वारल हो रही है जिन में सलमान खान की मस्कुलर बॉडी नजर आ रही है पता दी कि ये फोटो सलमान खान ने बींग यूमन क्लोधिंग के लिए शूट कराया था और ये तस्वीर कुछ तिरों पहले की है और इसी बॉडी में ही सलमान खान हमें टागर 3 फिल्म में देखने को मिलेंगे इसके अलावा सोशल मीडिया पर कई फैन पेजिस ने सलमान और केटरीना की तस्वीरे और वीडियो शेयर किये है एक वीडियो में सलमान खान अपने भतीजे निर्वान खान के साथ अपनी कार में जाते हुए दिखाई दी रही है निर्वान खान सोहेल खान के बेटे हैं एक सूत्र ने खुलासा किया कि निर्वान फिल्म में असिस्टन डारेक्टर के तौर पर काम कर रही है सूत्र का कहना है निर्वान बहुत जल्द फिल्मों में काम करना जाते हैं वो अभी 21 साल के है और उनका डारेक्टर बनने का सपना है इसलिए सीखने और अनुभव के लिए उन्होंने एक असिस्टन डारेक्टर के रूप में फिल्म से जुड़ने का फैसला किया तकनीकी पहलूओं को सीखने के अलावा वो ये भी सीख रही है कि सीन को कैसे सेट किया जाता है और कैसे पूरी कास्ट के साथ भी कॉंटाक्ट किया जाता है सूत्र ने आगे कहा निर्वान को अपने साथ ले जाने का आइडिया सलमान खान का था उनका मानना है कि फिल्म की कलाकारों और क्रू से उनके भतीजे को एक अच्छा एक्सपोशर मिलेगा सलमान ये ही काम करें और जितना संभव हो सके उतना सीखें बता दे कि टाइगे 3 का रूस में शूटिंग का 45 दिन का शडियूल है इसकी शुरुआत एक कार का पीछा करने की सीन से हुई है ये आक्शन से इन इंटरनाशनल लेवल का है जिसे डारेक्टर मनीश शर्मा ने शूट किया है प्रोडियूसर अदित्य चोप्रा का माना है कि प्रोजेक्ट के साथ कोई समझोता नहीं होगा फिल्म शूटिंग के लिए भार्तियों और रूस क्रू मेंबर काम कर रही है शूटिंग के लिए कोरुना नियमों का भी पालन किया जा रहा है जएल जया जरन ज्वेल जएल्सर जँड्सरौ जएल्सरौ